Hello friends, Madhvi Academy 2.0 पर स्वागत है। तो एक बार फिर से मैं आपके लेके आई हूँ Class -10 का साइंस का paper solution pre board exam का ये लेटेस्ट है। इससे पहले भी पार्ट वन अपलोड कर चुके हैं इसका, ये सेकंड पार्ट है। इस तरह से हिंदी के भी और इंग्लिश के भी टू टू पार्ट्स आपको मिल जाएंगे। तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपकी तैयारी कितनी है, इसमें आप देख सकते हैं। और जहाँ पे आपको लग रहा है कि हमारा ये पोर्शन रेडी नहीं हुआ है तो आप उसको तैयार कर लीजिए, क्योंकि अब आपके एग्ज़ाम जहाँ तक है मार्च में स्टार्ट हो जाएंगे इलेक्शन के बाद। उसके बाद इसमें आपको जैसे कि आप जानते हैं सेवेंटी मार्क्स का पेपर होता है, ठीक है, और थर्टी मार्क्स आपको प्रैक्टिकल में मिलते हैं सभी में, टेंथ क्लास में। ट्वेल्थ में ऐसा नहीं होता है, ट्वेल्थ में केवल साइंस में प्रैक्टिकल है, बाकी सभी में हंड्रेड हंड्रेड का होता है। टाइमिंग तीन घंटे पंद्रह मिनट की होती है, पंद्रह मिनट आपको पेपर रीड करने के लिए मिलते हैं। फटाफट सोल्यूशन देख लेते हैं, ठीक है। खंड का में आपके फिजिक्स के पहले एमसीक्यू आएंगे, उसके बाद शॉर्ट, फिर आप क्या जाएंगे लॉन्ग, ठीक है। चालीस सेंटीमीटर वक्रता वाले उत्तल लेंस की फोकस दूरी, जितने भी पेपर सोल्यूशन है उसमें ये क्वेश्चन आया हुआ है, मैंने आपको बताया भी है। और मैंने जो न्यूमेरिकल करवाए थे आपको फिजिक्स के सारे, उसकी भी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो उसमें मैंने सारे, सारे सवाल करवा रखे हैं। तो इसका सवाल वक्रता त्रिज्या को किससे लगता है, आर बराबर चार। ये आंसर ना आपको माइंड में आना चाहिए, अब तक तो प्रैक्टिस हो गई होगी, फोकस दूरी आपको बतानी है, ठीक है। तो एफ निकालते हैं तो क्या करते हैं, हाफ कर देते हैं, आधा कर दो तो चालीस का आधा कितना होगा, बीस। उत्तल है तो आंसर प्लस में ही होगा, वैसे भी इसमें माइनस में कुछ है नहीं, तो इसका आंसर बीस आ जाएगा। तो बीस आंसर कैसे आया, एफ इक्वल टू फॉर्मूला लगा दो, आर अपॉन टू, तो कितना आंसर आएगा बीस। अगर हमसे आर पूछी होती और एफ दिया होता तो हम इसका डबल कर देते तो अस्सी आंसर आ जाता हमारा। और पेपर में इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन हर बार आया है ऐसा, ठीक है। इससे पहले वाले पार्ट पर भी मैंने आपको करवा रखा था, तो आपको इसका आंसर अच्छे से आना चाहिए। एफ पूछे तो हाफ कर दो, आर पूछे तो डबल कर दो। उत्तल का ध्यान रखना, उत्तल में है तो प्लस में आंसर आता है, अवतल होता है तो माइनस में। और देखो ये डबल और हाफ करके आंसर आपको दोनों देगा, अस्सी भी दे रहा है, जिससे बच्चे कंफ्यूज हो जाएं कि डबल कर दे, तो आपको ध्यान रखना कि फोकस दूरी जो वक्रता की क्या होती है, आधी होती है, ठीक है। ये फॉर्मूला संबंध भी पूछा जाता है कि फोकस दूरी और वक्रता में संबंध क्या होता है, ये होता है आर अपॉन टू या R is equal to two into F, ठीक है। और आपके हाथ में कॉपी जरूर हो जाइए, कॉपी और पेन, जिससे भी जो भी बताऊं एक्स्ट्रा बहुत सारा इसमें मैं आपको करवा देती हूँ, तो आप इसमें नोट डाउन करते चलिए। जितने भी पेपर सोल्यूशन है सारी प्लेस बनी हुई है, आप एक बार देख लेंगे तो आपकी तैयारी एकदम बेस्ट होगी और आपका एक भी नंबर दस से उधर बोर्ड में नहीं होगा। जितना भी बताऊँ बस उतना करते चलो।
समान दृष्टि की स्पर्श की न्यूनतम दूरी। इससे पहले वाले पार्ट वन में इसका क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछा था, उसमें पूछा था समतल दर्पण की फोकस दूरी तो अनंत होती है और दूर बिंदु भी अनंत पर ही बनता है, ठीक है। तभी मैंने आपको समझाया था कि स्पर्श की न्यूनतम दूरी पूछे तो कितना लगाना है, 25 सेंटीमीटर, ठीक है, मीटर नहीं लगाना है, 25 सेंटीमीटर, ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर गा देखो, प्रतिरोधकता का ऐसा ही मात्रक। इससे पहले पेपर सॉल्यूशन मैंने इसका सवाल करवाया था। ये प्रतिरोध नहीं है, आप ना प्रतिरोधक देख के ओम बच्चे लगा के आ जाएँगे, गलत हो जाएगा। प्रतिरोध होता तो ओम कर देते आंसर, ऐसे करके। ये प्रतिरोधकता ऐसे रोज से लिखते हैं ऐसे करके। इसका मैंने फॉर्मूला सवाल भी एक पहले करवाया था, R into A upon L, ये फॉर्मूला होता है इसका, ठीक है। तो इसका मात्रक जो होगा ओम इंटू मीटर होगा, ध्यान रखना, ठीक है। प्रतिरोध आता तो हम ओम करते। नेक्स्ट देखो, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति पूछ रहा है। अगर पूछता विद्युत धारा को मापते किससे हैं तो आंसर आता अमीटर। इसने पूछा कि विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति बताओ, तो वो है आपका जनित्र, जिसे डायनामो भी कहा जाता है। ये किसमें बदलता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है डायनामो। और विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? विद्युत ऊर्जा। विद्युत से याद रखना, ट्रिक से विद्युत ऊर्जा, यानी विद्युत को यांत्रिक में बदलेगी विद्युत ऊर्जा, और यांत्रिक को विद्युत में बदलता वो जनित्र यानी डायनामो। इसी से विद्युत धारा उत्पन्न की जाती है, ठीक है। और धारा मापने का यंत्र होता तो मीटर होता। इस तरह विभवांतर का जो होता है उसे वोल्ट मीटर से मापते हैं। तो इस तरह से आपके बहुत सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैंने इसमें करवा दिए, आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। आप जितने भी पेपर सोल्यूशन है उसको बस आप देखते जाओ और नोट्स बनाते जाओ। अब आपके आएँगे टू टू मार्क्स के क्वेश्चन। पेपर सोल्यूशन मैंने आपको ये वाला क्वेश्चन भी करवा रखा है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो मैं पहले करवा चुकी हूँ। आभासीय वास्तविक प्रतिबिंब किसे कहते हैं? तो इसमें आपको एक तरह से अंतर पूछा गया था, इसमें डेफिनेशन पूछ लिया, वही है आपका जो वास्तविक प्रतिबिंब होता है वो क्या होता है, इसका जस्ट उल्टा करते हो आभासी में। वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं, जबकि आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनता है, ध्यान रखना इस बात को। वास्तविक प्रतिबिंब होता है जो हमेशा उल्टा बनता है और आभासी प्रतिबिंब जो होता है हमेशा सीधा बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब को जो बनता है वो पर्दे के आगे बनता है और ये हमेशा पीछे बनता है, ठीक है। और एक पॉइंट और है कि ये प्रकाश किरणों के मिलने से बनता है वास्तविक प्रतिबिंब, और जो आभासी प्रतिबिंब होता है वो प्रकाश किरणों के मिलने से बस प्रतीत होता है, ठीक है। ये उल्टा बनता है, आगे बनता है, और आभासी प्रतिबिंब इसका जस्ट उल्टा है, ठीक है। प्रतिबिंब जो हमेशा बनेगा वो इसका सीधा बनेगा, ठीक है। और इसे पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते, जबकि वास्तविक को कर सकते हैं। अंतर आपको अच्छे से आना चाहिए, अंतर पूछ ले तो भी आपको ऐसे लिख देना है। उसके बाद प्रकाश के अपवर्तन का नियम, इससे पहले पार्ट वन में मैंने आपको करवाया था प्रकाश का परावर्तन। इसमें क्या होता था परावर्तन में कि कोई भी प्रकाश की किरण चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस उसी माध्यम में जब लौट आती है तो इस घटना को क्या बोलते हैं, प्रकाश का परावर्तन। तो ये वाली किरण आपतित कहलाती है, ये वाली परावर्तित, और इधर अवलंब होते हैं। तो नियम क्या होता था, आपतित, परावर्तित और अवलंब तीनों एक ही तल में होते हैं और आपतन कोण आई परावर्तन कोण आर के बराबर होता है। ये परावर्तन होता है, ठीक है। प्रकाश की किरण का किसी समतल दर्पण से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट आना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। मैं थोड़ा फास्ट करवा रही हूँ इस आज, क्योंकि इससे पहले मैं बहुत सारे वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, उसमें भी कई बार बता दिया है। अगर आपने ना देखे तो उस पर देख लीजिए। अपवर्तन भी मैंने आपको बहुत बार बताया, स्पेक्ट्रम, वर्ण विक्षेपण, विबग्योर सही क्रम होता है, ये रंगों का क्रम आपको याद होना चाहिए, ठीक है। VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. तो अपवर्तन की परिभाषा क्या होती है कि जब कोई प्रकाश की किरण एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में आती है, जैसे ये है प्रकाश की किरण कोई एक माध्यम से आ रही है, यहाँ पे सपोज जल है, यहाँ पर कांच है, ठीक है। जब कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में आती है पारदर्शी में, तब वह अपने मार्ग से थोड़ा सा विचलित हो जाएगी, मतलब सीधा ना जाके थोड़ा सा तिरछापन हो जाएगा उसमें, ठीक है। इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। तो प्रकाश की किरण का एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाने पर थोड़ा सा अपने मार्ग से विचलित हो जाना प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है, ठीक है। उसके बाद देखो प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक सूत्र लिखना है, अपवर्तनांक। ये सारे बहुत सारे सवाल मैंने इसमें करवा रखे हैं। जैसे बोलते हैं ना वायु के सापेक्ष कांच का, तो वायु हो गया एयर, कांच हो गया ग्लास, के पास अपवर्तनांक एन। इसको इस तरह से म्यू से भी लिख सकते हैं। तो इसका फॉर्मूला आप ऐसे लिख देना, साइन आई अपॉन आर, जिसे स्नेल का नियम भी कहते हैं, sine I upon sine R, ठीक है। म्यू बराबर या एन बराबर भी कर सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं इसको N is equal to one upon sine C. C यहाँ पे साइन सी जो होता है क्रांतिक कोण होता है, ठीक है। ये अपवर्तनांक का आप फॉर्मूला याद रखना। अब संबंध भी पूछे ना कि अपवर्तनांक और क्रांतिक कोण में संबंध लिखिए, तो आपको यही लिख देना N is equal to one upon sine C. और जो मैंने अभी आपको लिखाया था ना इसमें साइन आई अपॉन आर, ये स्नेल का नियम होता है, sine I upon sine R बराबर नियतांक, कांस्टेंट रहता है ये। ये इससे पहले पार्ट वन में करवाया था प्री बोर्ड वाले में। ऐसे बहुत सारे पेपर सोल्यूशन मैंने करवा रखे हैं दो हज़ार अठारह, बीस, उन्नीस, आप उनकी प्रैक्टिस कर लीजिए।
फिजिक्स में सवाल आप बहुत ज़्यादा पूछे आते हैं, अठारह से बीस नंबर तक सवाल अगर आपकी अच्छे से प्रैक्टिस है ना तो आपके फिजिक्स में नंबर बहुत अच्छे आ जाएँगे। और ज़्यादा है भी नहीं, बस उनकी प्रैक्टिस कर लो आप, तीन चार चैप्टर में सवाल है। निकटदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को दूर बिंदु नेत्र के सामने 80 सेंटीमीटर की दूरी पर है, ठीक है। तो इसकी फोकस दूरी बतानी है और प्रकृति बतानी है। अब आप निकट से समझ गए होंगे कि निकट में कौन सा लेंस यूज होता है, अवतल। ट्रिक बताई थी मैंने, नी अ, ठीक है। निकट में अवतल लेंस यूज होता है, इसको आप ट्रिक से याद रखना। दूर में उत्तल का होता है। निकट में क्या होता है, पास की वस्तु दिखाई देती है, दूर की नहीं। और जो दूरदृष्टि होता है उसमें दूर की दिखाई देती है, पास की नहीं। डेफिनेशन के जस्ट अपोजिट चलते हैं इसमें, ठीक है। तो निकट से आप समझ गए हो कि अवतल लगेगा तो अवतल लगेगा तो प्रकृति तो ऑलरेडी अवतल हो ही जाएगी, ठीक है। तो आपको माइनस में लेना है। आप जानते हैं कि दूर बिंदु अनंत पर बनता है। एमसीक्यू में पूछा गया कि जो दूर बिंदु होता है कहाँ बनता है, तो अनंत पर। तो आप एक तो यू तो आपका इन्फिनिटी हो जाएगा अनंत, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद 80 सेंटीमीटर की दूरी पर है, तो v is equal to minus क्यों लेंगे, क्योंकि निकट है, अवतल में सब माइनस हो जाता है, ठीक है। तो आप सबसे पहले इससे फोकस दूरी निकाल लो। बहुत सिंपल सा फार्मूला है, कई बार करवा चुकी हूँ। फार्मूला कौन सा आएगा हमारा, one upon F is equal to one upon V minus one upon U. तो हम ये निकालेंगे, वन अपॉन माइनस का एट्टी लेंगे, ये हम इन्फिनिटी रख देंगे, इसकी तो कोई मीन्स होता ही नहीं, ये हट जाएगा, तो आंसर हमारा ये यहीं से आ जाएगा, F is equal to minus का एट्टी। प्रकृति हो गई, अवतल लेंस है, ऋणात्मक रहेगी, ठीक है, ये हो गया, ये हमारा 80 सेंटीमीटर निकल आया। सपोज इसी में अगर हम मीटर बनाना चाहें तो अस्सी में सौ का भाग दे दो, पॉइंट एट मीटर आ जाएगा। माइनस में प्रकृति माइनस ऋणात्मक रहेगी, ठीक है, उत्तल होता तो धनात्मक होती। सो, इसी में एक क्वेश्चन अगर ऐसे और पूछ लेता कि इसकी क्षमता बताओ, फोकस दूरी निकाल दी हमने 80 माइनस का, प्रकृति बता दी ऋणात्मक रहेगी क्योंकि अवतल लेंस लगेगा। सपोज इसमें पूछ लेता क्षमता बताओ, लेंस की क्षमता का मात्रा डायोप्टर होता है ना, इसे पी से लिखते हैं, तो पी बराबर फॉर्मूला क्या होता है, सौ बटे एफ, सेंटीमीटर में है ना तो हम सौ बटे लगा देंगे इसमें, सौ बटे अस्सी ऐसे करके, तो टेन अपॉन एट डिवाइड देना चाहो तो आप दे लो, ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। डिवाइड देंगे तो वन पॉइंट एट बन जाए एट, वन पॉइंट टू फाइव आएगा अगर पॉइंट में देंगे तो, ठीक है। क्षमता ऐसे निकाल लेते हैं, अगर मीटर में होता तो एक बटे एफ लगा देते हैं, ऐसे कर लेते हैं। ये वाला भी मैंने सवाल आपको करवा रखा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्रतिरोध वाला, और एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। बहुत सिंपल है, तीनों प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ दो। फॉर्मूला मैं आपको बार बार बता चुकी हूँ पहले भी, आज जल्दी करवाऊंगी सीधे। आर वन जितने आर लो तो ले लो, श्रेणी में ऐसे लेते हैं ना, सीधा सीधा चलते हैं श्रेणी में, समांतर में अपॉन में चलते हैं। तीनों को जोड़ लो, ten ohm plus six ohm plus four ohm, कितना हो गया हमारे पास, ट्वेंटी ओम, ठीक है। ये हमने श्रेणी में जोड़ लिया ट्वेंटी ओम। उसके बाद वी हमें दे रखा है ट्वेंटी टेन, ये दे रखा है ना वी। आई निकालनी है सबसे पहले, आई निकालेंगे तो आई वाला फॉर्मूला क्या होता है, वी अपॉन आर, जैसे ओम के नियम में होता है ना, बी, बी निकालेंगे तो आई इंटू आर कर देंगे। तो बैटरी हमारी टेन है, ओम हमारा ट्वेंटी निकला है, जीरो से जीरो काटा तो धारा कितनी आई, पॉइंट फाइव एम्पियर आ गई, ठीक है। उसके बाद आप कॉपी पे लिखते जाना, इसको करके देखना, बहुत बार करवा चुके। विभांतर, विभांतर भी सब में अलग अलग निकालना है, तो V is equal to I तो यही रहेगा, R one, I point five रख देंगे, पहली बार आर ले लेंगे टेन, तो आ जाएगा हमारा answer five point zero volt. B का मात्रक वोल्ट होता है। पहले के लिए हमारा बी निकला फाइव वोल्ट। अब दूसरे के लिए निकाल लो, फिर से वही formula, I into R two, I हमारा वही रहेगी पॉइंट फाइव, इस बार आर ये ले लेंगे थर्टी, पॉइंट लगा दें एक के बाद तो तीन वोल्ट आ जाएगा। इसी तरह से तीसरा का ले लो, थर्ड का, आई हमारा वही रहेगा पॉइंट फाइव, इस बार फोर से मल्टीपल कर दो ट्वेंटी, पॉइंट यहाँ लगा तो हमारा आ जाएगा टू वोल्ट। इस तरह से तीन बी निकाल आएंगे अलग अलग सभी में, ठीक है। और आपको ये न्यूमेरिकल ना आ रहा है प्रतिरोध वाले तो इसका प्लेट्स में सम्स की वन यूज पे आप देख लो श्रेणी समांतर में कैसे जोड़े जाते हैं। उसके बाद वर्ण विक्षेपण जो मैं आपको बता रही थी ना, ये देखो क्वेश्चन इसमें आ भी गया। ये प्रिज्म होता है, शॉर्ट में थोड़ा बता देती हूँ। प्रकाश की किरण का किसी प्रिज्म से निकाल कर देखो सात रंगों में विभाजित हो जाना, यहाँ पे एक पट्टी प्राप्त होती है, इसे स्पेक्ट्रम कहे जाते हैं, ठीक है। तो डेफिनेशन आप कैसे लिखोगे, सूर्य की प्रकाश किरण का, ठीक है, या श्वेत प्रकाश किरण का अपने अवयवी रंगों को प्रकाश किरणों में विभाजित होना या कर देना क्या कहलाता, वर्ण विक्षेपण कहलाता है। सात रंगों में पट्टी प्राप्त होती है। इसका क्रम क्या होता है, विबग्योर। अभी जस्ट मैंने आपको बताया था, कई बार पूछा भी गया है।
जो भी क्वेश्चन पूछेंगे वॉयलेट और रेड यानी बैंगनी और लाल में पूछे जाते हैं, प्रकीर्णन और ये सब, ठीक है। तो लाल रंग की किरण में विचलन सबसे कम होता है इसमें, और बैंगनी में सबसे अधिक होता है। इस तरह से आप इसका लिख देंगे। और अगर कारण पूछा जाए तो कारण कैसे लिखेंगे, जो कारण भी तो पूछा हुआ है इसमें। जब कोई प्रकाश किरण कांच के प्रिज्म से गुजरती है तो वो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, तो ये आधार की ओर विचलित होकर प्रिज्म के आधार की ओर झुक जाएगी। ये प्रिज्म होता है ऐसे करके जब आप सब ये नीचे वाले सबसे झुक जाती है, ठीक है। तो प्रकाश में भिन्न भिन्न रंग होते हैं, प्रकाश किरणों में विचलन भी अलग अलग होगा। तो लाल रंग की प्रकाश की किरण प्रिज्म के आधार की ओर सबसे कम झुकती है, लाल रंग की सबसे कम झुकेगी, ऐसे बना होता है, यहाँ से ऐसे निकलता है, ठीक है। नीचे से चलते हैं बेबी की ओर, तो सबसे ज़्यादा झुकेगी ये वाली और सबसे कम झुकती है लाल वाली। लाल रंग की प्रकाश की किरण सबसे जो होती है आधार की सबसे कम झुकती है, बैंगनी वाले सबसे अधिक झुकती है। इस प्रकार श्वेत रंग के प्रकाश के प्रिज्म से गुजरने पर उनका वर्ण विक्षेपण हो जाता है, ऐसे आप लिख देंगे बना के। अथवा में क्या दिया है, समांतर क्रम संयोजन में समतुल्य प्रतिरोध का सूत्र स्थापित करना है। मतलब इसका जो फॉर्मूला होता है ना, ये वाला one upon R one plus one upon R two, ये हमें प्रूफ करके लाना है इसमें टोटल, ठीक है। आपको डेफिनेशन लिख दो, इसमें सवाल भी सम्स आपको कर देने हैं। आपको आपको अगर सम्स अच्छे नहीं आते हैं तो आपको इस फॉर्मूला प्रूफ करके देना है। ये वाला भी क्वेश्चन है ना, अब तो दर्पण से किरण आरेख खींचनी है, ये पहले पेपर सॉल्यूशन में करवा रखी हूँ मैं, पूरा बता रखा है मैंने इसमें, तो बार बार इसमें टाइम वेस्ट नहीं करूँगी, जो नया होगा वो आपको बता दूंगी। ओम का नियम भी बहुत सिंपल है, शॉर्ट में थोड़ा सा बता देती हूँ इसको भी। यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था जैसे लंबाई, क्षेत्रफल, ताप, ठीक है, अपवर्तित रहे मतलब बदले ना, तो चालक में बहने वाली धारा उसके विभवांतर की क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है। क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है। जैसे वी, ये इसकी जगह कांस्टेंट लग जाते हैं, नियतांक, जहाँ पे आर आ जाता है, इसी से इनके फॉर्मूले बन जाते हैं, ठीक है। ओम के नियम के तीन फॉर्मूले याद रखना, ये रहा बी आई आर, आई निकालेंगे तो बी अपॉन आर हो जाएगा, और आर निकालेंगे तो आई नीचे पहुंच जाएगा, बी अपॉन आई। फॉर्मूला बनाना मैं आपको सिखा ही चुकी हूँ। तो ये तीनों नियम ऑप्शन में चार दे देगा फॉर्मूला, बोलेगा कि इसमें से कौन सा ओम के नियम का पालन नहीं करता है, तो ये तीनों आपको याद होने चाहिए। एक याद कर लो उससे बन जाते हैं। आई निकालेंगे तो आर नीचे पहुंच जाएगा, आर निकालेंगे तो आई, ये आई नीचे पहुंच जाएगा, ठीक है। या फिर इसमें से पूछ लेगा कौन सा पालन करता है, तीन गलत दे देगा, एक सही दे देगा।
उसके बाद सत्यापन भी करना है। प्रयोग द्वारा दिखा देंगे कि ओम का नियम केवल धातु चालकों तथा मिश्र धातु चालकों के लिए ही सत्य होता है। ठीक है, इसमें पूरा पूरा बना के लिख देंगे। वोल्ट मीटर पर तो तार के बीच जोड़ देते हैं, पूरी आपको एक्सप्लेन करना है। उसके बाद केमिस्ट्री स्टार्ट होती है आपकी। किस गैस की उपस्थिति में मैग्नीशियम रिबन का दहन होता है? दहन आ जाए ना तो जलना होता है। अब जलना कब होगा? आग जब ही जलती है जब वहाँ पे ऑक्सीजन होगी, ठीक है? ऑक्सीजन नहीं होगी तो आग नहीं जलेगी, तो इसका आंसर है ऑक्सीजन। उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? ये सेवन होता है। ये भी आपको अच्छे से बता चुकी हूँ, पूरी आपकी साइंस हिंदी इंग्लिश पूरा कवर करवा रखा है, आप इस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। पीएच मान सेवन होता है। अगर सात है तो विलयन कैसा होगा? उदासीन। सात से कम होता है तो अम्लीय, सात से अधिक होगा तो क्षारीय। और एक क्वेश्चन और पूछे जाते हैं इस तरह से, जैसे ये दे देगा और बोलेगा कि इसका पीएच मान तथा प्रकृति बताओ, तो आपकी माइनस पावर है ना, ये प्लस में आपको ले लेनी है, प्लस में हो तो माइनस में ले लेंगे। तो इसका पीएच मान कितना हो जाएगा? प्लस में टू, ये टू आ जाएगा। और प्रकृति बताओगे तो सात से कम है तो कैसे हो जाएगी? अम्लीय। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसे सोरेनसन ने बताया था पीएच पैमाना जीरो से लेकर फोर्टीन तक में होता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। जिन बच्चों की तैयारी है उनको अच्छे से आ रहा होगा, जिन्होंने फर्स्ट टाइम कर उनको थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है समझने में क्या बता रही हूँ। एल्काइन मैंने आपको आईपीएससी चैप्टर पूरा क्लियर करा रखा है, इसके तीन चार वीडियोस में टेस्ट भी मैंने लिया है, अगर आपने वो देख लिया तो आपका आईपीएससी से क्वेश्चन गलत नहीं होगा। एल्काइन का सूत्र क्या है, मैंने उसमें सारे ये करवा रखे हैं। एल्काइन का होता है, देखो पहले एल्किन क्या होते हैं, एल्किन क्या होते हैं, आप इसमें से देख लो, एल्किन, एल्कीन, एल्काइन। एल्किन में सारे सिंगल बॉन्ड आता है, जैसे मेथेन, एथेन, ठीक है। एल्किन में क्या होता है, डबल बॉन्ड आते हैं, जैसे एथीन, ठीक है, एथीन, प्रोपीन, इन का साउंड आ रहा है तो डबल बॉन्ड। एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड आती है, जैसे एथाइन, प्रोपाइन, ट्रिपल बॉन्ड लगी होती है। अब फॉर्मूले याद कर लो बस। एल्केन पूछा जाए ना, देखो एल्काइन का तो फॉर्मूला ये रहा इसका, एल्केन पूछा जाएगा तो प्लस टू आएगा, एल्केन में प्लस टू आता है, एल्काइन में माइनस टू आता है। अब बच्चा क्या, एल्किन, एल्किन का ये होता है, ठीक है, एल्किन मतलब डबल बॉन्ड आएगा ना तो केवल C N H two N ये फॉर्मूला होगा। ध्यान रखना से कॉपी पे लिखते जाओ, मैं आपसे बार बार बोल रही हूँ, नोट्स आपको प्रॉपर बनाने हैं। एल्केन पूछे तो C N H two N, ठीक है, सॉरी एल्कीन, ये एल्कीन है यहाँ पे, एक मिनट, ये वाला जो है ये एल्कीन है जिसमें डबल बॉन्ड आती है, जो प्लस टू है ये आपका एल्केन है जिसमें सिंगल बॉन्ड आती है, जैसे मेथेन, एथेन। और जो इसमें पूछा गया ये एल्काइन है, C N H two N minus two. जैसे प्रोपाइन, एथाइन, इसमें ट्रिपल बॉन्ड आती है। तो एल्केन, एल्किन, एल्काइन तीनों अच्छे से आपको याद रखने हैं। जैसे संतृप्त, संतृप्त पूछा था तो वही है ये। संतृप्त में आपका सिंगल बॉन्ड आता है और असंतृप्त में आपका एल्किन और एल्काइन दोनों आते हैं। एल्किन भी आता है और एल्काइन भी आता है। ये आता है संतृप्त में, इससे भी क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। उदासीनीकरण बहुत सिंपल है। क्या होता है कि जब अम्ल तथा क्षार मिलकर लवण बनाते हैं तो इस क्रिया को उदासीनीकरण कहते हैं। जैसे कोई अम्ल ले लो एच सी एल, जिसमें एच आयन पाया जाता है वो अम्ल होता है, जिसमें ओ एच पाया जाए वो क्षार होता है। प्रबल अम्ल में पूछा जाए तो H C L, H two S O four, H N O three प्रबल अम्ल होते हैं। दुर्बल में आपका एसिटिक अम्ल आता है। तो एक अम्ल ले लिया हमने, एक क्षार ले लिया। अब देखो इससे लवण बना देंगे, एन ए ओ एच ले लिया हमने क्षार, तो एन ए सी एल ये हमारा लवण बन गया और पानी बन जाएगा ये। तो ये हमारी क्रिया कहलाएगी उदासीनीकरण, ठीक है। अम्ल जब अम्ल तथा क्षार मिलकर जब लवण बनाते हैं तो इस क्रिया को उदासीनीकरण कहते हैं। नेक्स्ट है, धातु को संक्षारण के रोकने के दो उपाय बताने हैं। बहुत सिंपल है ये भी। सबसे पहले आपको आना चाहिए संक्षारण होता क्या है, ठीक है। ये भी डेफिनेशन कई बार पूछी गई है। जब कोई धातु की चीज़ को हम किस खुले में ऐसी रख देते हैं तो ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या आती है, संपर्क में आके वो संक्षारित हो जाती है। आसपास आर्द्रता मिल जाता है, अम्ल इनसे क्रिया करके संक्षारित हो जाती है। इस प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। जैसे लोहे पर जंग लगना, लोहे की वस्तु आप खुला छोड़ डाल दो इसमें, थोड़े दिन बाद आप देखेंगे जंग लग जाएगी। चांदी के ऊपर काली परत, तांबे के ऊपर हरी परत का चढ़ना, ये सब संक्षारण के हैं। इसको इसको रोक कैसे सकते हैं, इसके उपाय आपको बताने हैं। तो आप कैसे करेंगे, लोहे की वस्तु पे क्या कर, पेंट पूछा था ना, पेंट क्यों करते हैं, तो इसीलिए धातु को संक्षारित से होने से बचाने के लिए। तो उपाय आप यही लिख देंगे, पेंट करके, ग्रीस लगाकर, इस तरह से इसको रोक सकते हैं। ये चैप्टर मैंने पूरा आपको करवा दिया। इसमें मेंडलीफ का आवर्त नियम, एक आधुनिक आवर्त नियम और विकर्ण संबंध और मेंडलीफ आपकी साइड के गुण दोष, बस ये चार पांच क्वेश्चन मैंने बताया आपको, इससे ज़्यादा इसमें से नहीं पूछा जाता है। आवर्त पूछ लेगा तो आधुनिक आवर्त नियम क्या था, मोजले ने दिया था इसको, ठीक है। आधुनिक नॉर्मल पूछे तो मेंडलीफ ने। तो तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं इसमें। परमाणु क्रमांक के तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। यही आधुनिक आवर्त का नियम। अगर मेंडलीफ का पूछा जाए तो उन्होंने परमाणु भार लिया था यहाँ पे। सेम यही लाइन लिख देंगे कि भौतिक तथा रासायनिक उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। परमाणु भार हो तो मेंडलीफ का आवर्त नियम होगा, परमाणु क्रमांक है तो वो आधुनिक होगा। डेफिनेशन सेम है, ठीक है। उसके बाद साबुनीकरण भी मैंने आपको करवा रखा है कि जब किसी तेल या वसा को किसी क्षार के साथ गर्म करते हैं तो साबुन बनता है और साबुन बनने की ये क्रिया साबुनीकरण कहलाती है। इसकी रिएक्शन देख लेते हैं।
इसकी जो रिएक्शन है ना वो देखने में बड़ी लगती है, पर आप एक दो बार है ना इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आराम से बना लेंगे। बस इस ट्रिक से इसे याद कर लो बस। जैसे इसका फार्मूला देखो, C H two O C O C सत्रह एच पैंतीस। इस एक लाइन को याद करने से आपको पूरा साबुनीकरण याद हो जाएगा। इसको मैं अलग से किसी दिन बता दूंगी। C H two O C O C सत्रह एच पैंतीस। अब देखो यहाँ से एक बॉन्ड लगाएंगे, यहाँ पे एक एच कम कर दो, सी एच, फिर से वही line C H O C O C सत्रह एच पैंतीस। ये हम कोई तेल या वसा का एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है, एस्टर है। और तीसरी बार हमें फिर से यही लाइन लिख देनी जो हमने फर्स्ट में लिखी थी, C H two O C O C सत्रह एच पैंतीस। ये करके हम किसी क्षार से क्रिया करा देंगे, चाहे एन ओ एस से करा दो चाहे के ओ एस से करा दो। और यहाँ पे स्पेस नहीं है तो मैं आपको यहीं से समझा दूँ आपको कैसे जोड़ना है। ऐसे लिखेंगे सबसे पहले, ये सी एच टू है ना, इसमें एक ओ एच जोड़ देंगे ये वाला, और देखो ये तीन है तो यहाँ पे थ्री लगा लो सबसे पहले, तो इसमें ओ एच जोड़ देंगे, फिर इसमें ओ एच जोड़ देंगे, फिर इसमें ओ एच जोड़ देंगे, तो क्या बनेगा हमारा C H two O H, ये सी के नीचे सी एच ओ एच और सी एच टू ओ एच, ठीक है, इसमें ओ एच ओ एच जोड़ देंगे ये वाला, तो ये हमारा बन जाएगा ग्लिसरॉल। उसके बाद हम प्लस साबुन बनाएंगे। साबुन के लिए कैसे लिखेंगे, पहले सी सत्रह एच पैंतीस ये लिख देंगे, सी सत्रह एच पैंतीस C O O N A, N A ये वाला जो बचा था ये ले लेंगे और प्लस थ्री लगा देंगे यहाँ पे, थ्री लगा के सी सत्रह एच पैंतीस C double O N A. यहाँ पे के लेते तो हम के लिख देते, तो यही हमारा साबुन का फार्मूला है, ठीक है। इस तरह से बना लेंगे। यहाँ पे स्पेस नहीं है, मैं अलग से आपको इस दिन दो मिनट की वीडियो में लेके समझा दूंगी। C H two O H ऐसे जोड़ते जाएंगे, इसमें ओ एच जोड़ दो, इसमें जोड़ दो, इसमें, इतने में, बस इतने में। इतना जोड़ने के बाद ओ एच ओ एच फिर यहाँ से ले लेंगे सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ एन ए, ठीक है, तीन लगा देंगे, इस तरह से बन जाता है ये। अयस्क खनिज में अंतर बताए थे, सभी अयस्क खनिज होते हैं और सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं। जैसे कॉपर पायराइट, ये कॉपर पायराइट किसका अयस्क है, कॉपर का है, ठीक है, ये ध्यान रखना। अयस्क में आप इस तरह से लिख देंगे बना के कि सभी अयस्क खनिज होते हैं पर सभी खनिज अयस्क में नहीं होते। इनमें बहुत सारी खनिज में अशुद्धियाँ मिली होती, इन्हीं को शुद्ध करके फिर अयस्क बनते हैं। और जो सबसे कम रुपए में खर्च में जो, जो इससे बना जाता है ना, वही उसका अयस्क बन जाता है। उसके बाद सजातीय श्रेणी किसे कहते हैं, इंपॉर्टेंट है। आभा साड़ी में से इसमें से कैसे कर लेंगे, शॉर्ट में बता देती हूँ।
इसमें आपको डेफिनेशन लिखनी तो आप डेफिनेशन भी लिख सकते हैं। खनिज की कैसे लिखेंगे कि प्रकृति में धातु तथा उसके यौगिक जिस रूप में पाए जाते हैं वो खनिज कहलाते हैं, ठीक है। और ऐसे में कैसे लिख देंगे कि जिस खनिज से शुद्ध धातु सरलता पूर्वक तथा कम खर्च में प्राप्त की जाती है वो उसका अयस्क बन जाता है, ठीक है। तो कॉपर का अयस्क आप ध्यान रखना, कॉपर का अयस्क है कॉपर पायराइट, खूब पूछा था एग्जाम्पल में। एक है copper glance C two O. इस तरह से आप डेफिनेशन भी कर सकते हैं और एक लिख देना कि सभी खनिज अयस्क नहीं होते पर सभी अयस्क खनिज होते हैं। साथ ही श्रेणी किसे कहते हैं कि अभिक्रियाशीलता के आधार पर घटते हुए क्रम में धातुओं की सूची को सक्रियता श्रेणी कहा जाता है। यही है आपका। इसमें सबसे पहले पोटेशियम ले जाता है, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, इस तरह से लेते जाते हैं, फिर हाइड्रोजन से नीचे ले लेते हैं सारी। तो इसमें इससे क्वेश्चन ये भी आता है जो हाइड्रोजन से ऊपर धातुएँ स्थित होंगी वो हाइड्रोजन को विस्थापित कर देती हैं, जो हाइड्रोजन से नीचे स्थित होती हैं वो उसको विस्थापित नहीं कर पाती हैं। यही आपका स, ये सक्रियता श्रेणी था आपका। साहित्य श्रेणी देखो, सक्रियता में क्या था, घटते हुए क्रम में रखते हैं, ठीक है, ऊपर से बढ़ते हुए क्रम में रख, जो मैंने अभी बताया था। साहित्य श्रेणी में क्या लिखेंगे आप कि जब समान समूह वाली यौगिकों को, समान समूह वाली यौगिकों को उनके अणुभार के बढ़ते हुए, इसमें अणुभार ले लेना है, अणुभार के बढ़ते हुए या घटते हुए क्रम में रखा जाता है तो एक श्रेणी बनती है जिसे साथी श्रेणी कहते हैं। जैसे एल्केन है, अभी बताया था एल्केन का formula C N H two N plus two, तो एल्केन के सारे ले लेंगे, जैसे मेथेन, एथेन, इनको अणुभार के आधार पर रखते जाएँगे। इस तरह से ये श्रेणी बन जाएगी, उसे सादे श्रेणी कहते हैं। एग्जाम्पल आप ऐसे समझा सकते हैं, उसके गुण भी। फिर आपका धातु का शोधन, मतलब धातु को शुद्ध कैसे करते हैं, ठीक है, सांद्रण भी कहा जाता है। अयस्क में मिट्टी, रेत आदि को दूर करने के लिए सांद्रण की प्रक्रिया अपनाई जाती है, सांद्रण की प्रक्रिया। और धातु के शोधन की विद्युत अपघटनी विधि का डायग्राम इसने पूछा है, इसको आप लिख देंगे। इसमें प्रगलन, गालक, भर्जन, इनकी डेफिनेशन बहुत पूछी जाती है। ये सारे वही प्रोसेस हैं जिससे धातुएँ शुद्ध की जाती हैं, ठीक है। इस तरह से आप इसको कर लेंगे। विद्युत अपघटनी का डायग्राम इस तरह से बना होता है, कैथोड एनोड वाला, जैसे प्लेट लगी होती है ऐसे, या डायग्राम बना देंगे। अब आता है आपका बायो। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट, लार में कौन सा एंजाइम पाया था? टाइलिन। और लार में कितनी जोड़ी ग्रंथियां होती हैं? तीन जोड़ी। जो जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैं सारा आपको बता देती हूँ। अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, ये होता है ईस्ट में। एक आता है केवल मुकुलन किसमें होता है, वो होता है हाइड्रा में, ठीक है। मुकुलन की प्रक्रिया है तो हाइड्रा। अलैंगिक जनन लग गया यहाँ पे तो ईस्ट में।
उसके बाद मैंने आपको लैमार्क डार्विन बताया था, इंपॉर्टेंट है, योग्यतम की उत्तरजीविता का सिद्धांत डार्विन ने दिया है। अगर अंगों का उपयोग अनुपयोग की बात होती ना, लक्षणों की वंशागति, उपार्जित लक्षणों की वंशागति, अंगों का उपयोग अनुपयोग, ये दिया लैमार्क ने। और मेंडल ने किसका दिया था? आनुवंशिकता का नियम। और उत्परिवर्तन बाद का पूछता तो ह्यूगो डी व्रीज ने दिया है। ध्यान रखना सारे पूछे हुए हैं। उत्परिवर्तन बाद होता तो ह्यूगो डी व्रीज। आनुवंशिकता के पिता इसका सिद्धांत किसने दिया? मेंडल ने। और लैमार्क ने दिया था उपार्जित लक्षणों की वंशागति। और डार्विन ने दिया था योग्यतम की उत्तरजीविता का सिद्धांत। अच्छे से याद रखना। ये लास्ट के चैप्टर बायो में से पूछ लिया, सरदार सरोवर बाँध आपने एस में भी पढ़े होंगे, ये नर्मदा पे बना हुआ है। अब खाद जल, खाद जाल और आहार श्रृंखला पहले भी कई बार बता दिया मैंने, ये सारे जितने भी क्वेश्चन हैं करवा चुकी हूँ मैं पहले, शॉर्ट में बता देती हूँ। खाद जाल और आहार श्रृंखला दोनों ही इंपॉर्टेंट है। खाद जाल का तो एक दूसरे से सारे जुड़े होते हैं सब चीज़ें, ये इसको खाता है उसको फिर आगे इस तरह से प्रोसेस चलता रहता है। आहार श्रृंखला जैसे घास को बकरी ने खाया, बकरी को मानव ने खा लिया, तो ये आहार श्रृंखला होगी, एक दूसरे से वो मिलते हैं। घास से भोजन बनाया बकरी को, बकरी को भोजन बनाने मनुष्य ने, ठीक है, इस तरह चलता रहता है। ऐसी खाद जाल होता है, ये भी एक दूसरे चलते हैं। मेढक, मेढक को सांप ने खा लिया, सांप को बाज ने खा लिया, तो इस तरह से खाद जाल बन जाता है एक दूसरे से। तो ये सारे पहले भी करवा दिए। सौर ऊर्जा भी करवा दी, सबसे ज़्यादा स्रोत सौर ऊर्जा का जो मिलती है वो सूर्य से मिलती है। समजात समवर्ती क्या होते हैं? समजात अंग जो होते हैं उत्पत्ति में समान होते हैं और कार्य के अनुसार अलग-अलग होते हैं। और जो समवर्ती अंग होते हैं जो उत्पत्ति में अलग-अलग होते हैं और रचना में भी अलग-अलग होते हैं, पर कार्य एक जैसा करते हैं। जैसे सारे पंख ले लो, तितली के, चमगादड़, पक्षी के पंख, रंग वो आकार वगैरह सब अलग-अलग होगा सब पंखों में, ठीक है, पर काम एक ही है उनका, उड़ना, काम एक होता है, बाकी सब। समजात में क्या होते हैं? सील के फ्लफर, पक्षी के पंख, घोड़े की अंगुली, टांगे, मनुष्य के हाथ। संरचना एक जैसी है पर कार्य सभी के अलग-अलग होते हैं। ये भी पहले करवा चुके हूँ, लास्ट में देख लेते हैं। रंध्र किसे कहते हैं? स्टोमेटा को कहते हैं। पत्तियों में छोटे-छोटे जो रंध्र होते हैं उसी के द्वारा वो सांस लेती हैं, ठीक है। रंध्र के खुलने बंद करने की क्रियाविधि समझा देनी है, या फिर लैंगिक अलैंगिक जनन में अंतर, सारे अंतर इंपॉर्टेंट बता चुकी हूँ मैं। धमनी, शिरा, रुधिर, लशका, अलैंगिक, लैंगिक, परागण, स्वपरागण, ये सारे अंतर आपको याद करने लिए मैंने 10 बताए हैं। तो अलैंगिक जनन, लैंगिक में क्या होता है कि संतान की उत्पत्ति के कारण दो जनकों का इसमें होना आवश्यक है, मेल फीमेल दोनों होने चाहिए। अलैंगिक जनन में क्या होता है, एक ही जनक द्वारा संतान की उत्पत्ति, उत्पत्ति हो जाती है। इसमें निषेचन नहीं होता, इसमें जो फर्टिलाइजेशन होता है, निषेचन होता है, वो होता है, ठीक है। इसमें संतान जो होती है लैंगिक जनन में, ठीक है। इसमें क्या करना है कि इसमें निषेचन नहीं होता अलैंगिक में। एक मिनट, कंफ्यूज नहीं होना आपको। पहला क्वेश्चन मैंने बताया था कि जो अलैंगिक जनन होता है इसमें एक ही जनक की आवश्यकता होती है, ठीक है, एक ही जनक। इसमें दो जनक मेल फीमेल दोनों होने चाहिए। उसके बाद लैंगिक जनन में क्या होता है कि निषेचन होता है, मतलब फर्टिलाइजेशन होता है, अलैंगिक जनन में फर्टिलाइजेशन नहीं होता। संतान पूर्णतः जनक के समान होती हैं, मतलब इसमें सेम जनक के समान होंगी, इसमें अलग हो जाती हैं, भिन्न भिन्न होती हैं दोनों। इस तरह से आप अंतर बना के लिख देंगे। समसूत्री कोश का विभाजन होता है इसमें, इसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है। पोषण भी आपको बता चुकी हूँ मैं सारा किस तरह से करते हैं इसमें। उसके बाद परागण किसे कहते हैं? परागकोश से परागकणों के वर्तिकाग्र यानी स्टिग्मा पर पहुंचने की क्रिया परागण कहलाती है। इसे पार्ट वन में भी आपको करवा दिया था, इससे पहले वाले में प्री बोर्ड में। पर परागण इसमें अंतर आप समझा देंगे। स्वपरागण क्या होता है कि एक ही पुष्प के परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंच जाते हैं, ठीक है, जैसे मटर। पर परागण क्या होता है कि एक ही पुष्प के परागकण उसी जाति के अन्य पौधे पर पहुंचते हैं, अन्य पौधे के फूल के वर्तिकाग्र पर यानी स्टिग्मा पर पहुंचते हैं, स्टिग्मा, ठीक है, वर्तिकाग्र कहते हैं। ऐसे सरसों। पुष्प एक लिंगी द्विलिंगी हो सकते हैं पर परागण में। स्वपरागण में क्या होता है कि पुष्प द्विलिंगी ही होंगे, ठीक है, इस तरह से आप बना के लिख देंगे। और हृदय वाला तो मोस्ट इंपोर्टेंट है ही, सारे क्वेश्चन इसमें पांच मैंने बताए, हृदय वाला, श्वसन, उत्सर्जन, इससे पहले जो प्री बोर्ड का एग्जाम था उसमें उत्सर्जन वाला क्वेश्चन आया था, ठीक है। और मनुष्य की आहार का ये आप अच्छे से कर लो, इसमें से एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि भी पूछी गई कई बार, लैमार्क के और डार्विन के सिद्धांत, मेंडल के तीन नियम, ये सारे आप लॉन्ग कर लो, इसमें से डेफिनेटली आपको एग्जाम में मिल जाएगा। तो इस तरह से मैंने थोड़ा शॉर्ट करवा दिया क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारे रिपीट थे। आप सारे सॉल्यूशन देख लो, उसमें सारे आंसर आपको इसके मिल जाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much.